Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएँ।
यूपी बोर्ड की हाई स्कूल व इंटरमीडिएट परीक्षा 2018 में भले ही सड़सठ लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने शामिल होने की दावेदारी की थी, उनमें से करीब 12 लाख परीक्षार्थी रिजल्ट आने से पहले ही फेल पास की दौड़ से लगभग बाहर हो चुके हैं। ऐसे में इस बार रिजल्ट में पचपन लाख सोलह हजार से अधिक के बीच में ही अंक पाने और उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण जानने की होड़ रहेगी। यूपी बोर्ड की हाई स्कूल परीक्षा में सैंतीस लाख बारह हजार पाँच सौ आठ व इंटर में तीस लाख सत्रह हजार बत्तीस सहित कुल सड़सठ लाख उनतीस हजार पाँच सौ चालीस अभ्यर्थियों ने परीक्षार्थी बनने का आवेदन किया था। बोर्ड प्रशासन ने इम्तिहान शुरू होने से पहले ही आवेदन पत्रों की गहनता से जांच कराई, जिसमें हाई स्कूल के उनचास हजार तीन सौ चौरासी और इंटर के चौंतीस हजार तीन सौ उनहत्तर सहित कुल तिरासी हजार सात सौ तिरपन के आवेदन सही नहीं मिले। इन सभी को प्रवेश पत्र ही जारी नहीं किए गए। शेष के लिए छह फरवरी से इम्तिहान शुरू हुआ। सीसीटीवी कैमरे की निगरानी और नकल पर विशेष सख्ती के इंतजाम होने से पहले दिन से ही परीक्षार्थियों ने इम्तिहान से किनारा करना शुरू किया। पहली बार कुछ दिन को छोड़कर परीक्षा के अंतिम दिन तक परीक्षार्थियों ने इम्तिहान को बाय बाय किया। इस दौरान रिकॉर्ड ग्यारह लाख उनतीस हजार से अधिक परीक्षा देने ही नहीं पहुंचे। इनमें से साढ़े चार लाख से अधिक परीक्षार्थी इंटर के हैं। उन्होंने एक विषय की परीक्षा छोड़ी है, उनका फेल होना तय है। हाई स्कूल के परीक्षार्थियों ने जिन्होंने दो विषयों की परीक्षा छोड़ दी है वे भी बाहर हो चुके हैं। केवल एक विषय की परीक्षा छोड़ने वाले वही अभ्यर्थी उत्तीर्ण हो सकेंगे जो अन्य विषयों में भी उत्तीर्ण हों। इस तरह से करीब 12 लाख से अधिक परीक्षार्थी रिजल्ट की दौड़ से लगभग बाहर हो चुके हैं। अब केवल 55 लाख परीक्षार्थियों में ही फेल पास होने की जिज्ञासा बची है। बोर्ड सचिव नीना श्रीवास्तव का कहना है कि जिन अभ्यर्थियों के आवेदन निरस्त हुए या फिर जो परीक्षा छोड़कर भागे हैं वे नकल के भरोसे थे। इम्तिहान में सरकार के निर्देश पर नकल रोकने के ठोस इंतजाम किए गए। इससे पढ़ने वाले छात्र छात्राओं में खुशी है।